तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप एक लोगो कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप अपने YouTube channel के लिए एक लोगो बनाना चाहते हैं या फिर आप किसी भी social media प्लेटफॉर्म के लिए एक लोगो क्रिएट करना चाहते हैं तो ये वीडियो कंप्लीट गाइड होने वाला है। तो दोस्तों लोगो क्रिएट करने से पहले हम एक बात समझ लेते हैं कि लोगो बेसिकली दो प्रकार का होता है। एक वो लोगो जो कि सिंपल होता है, आपके चेहरे के साथ आपके चेहरे के पीछे कुछ बैकग्राउंड लगा होता है, वो लोगो जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों जो दूसरा प्रकार का लोगो है जो कि professional logo होता है, उस लोगो में कुछ टेक्स्ट होते हैं या फिर कुछ एलिमेंट्स होते हैं जो कि कुछ इंडिकेट करते हैं कि इस कंपनी या फिर इस चैनल में आपको क्या बताया जाता है। तो दोस्तों मोस्टली लोग दूसरे तरीके का लोगो ही बनाते हैं या फिर कोई भी कंपनी दूसरे तरीके के लोगो को ही प्रेफर करती है कि हम इस तरीके के लोगो बनाएं और ऑडियंस को बताएं कि हमारा जो चैनल है या फिर हमारी जो कंपनी है वह क्या काम करती है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको ये दोनों तरीके बताने वाला हूं कि आप ये दो प्रकार के लोगो कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल है, आप इस वीडियो को ध्यान से और आखिरी तक देखिए ताकि आप सारी चीज़ें अच्छे से समझ पाएँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों जो पहले तरीके का लोगो होता है जो कि आपके फेस का लोगो होता है वो हम बाद में बनाएंगे, लेकिन अभी हम दूसरे तरीके का लोगो बना रहे हैं जो कि हम बनाएंगे कैनवा एप्लीकेशन में।
तो भाई एक प्रोफेशनल और ब्रांडेड लोगो बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर से कैनवा नाम का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। और जब आप उसे डाउनलोड करके लॉगिन कर लेंगे और जब आप उसे ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको दोस्तों सिंपली से यहाँ पे इसे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखना है दोस्तों आपको एक लोगो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपली इस लोगो पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जब आप इसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारा टेम्पलेट दिख रहा है जो कि पहले से बनाया गया है, आपको सिर्फ कस्टमाइज कर लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें मेरे नीश यानी मेरे अकॉर्डिंग क्या है, जो मेरे चैनल या फिर मेरी जो भी प्रोफाइल या फिर मेरे जो भी कंपनी है या फिर जो भी मेरा वेबसाइट है उसको क्या सूट करता है, इसमें से कौन सा लोगो सबसे अच्छा दिखेगा। तो हम बात कर लेते हैं गेमिंग के तौर पे। तो गेमिंग के लिए पहला बहुत अच्छा दिख रहा है, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो जब आप इसे दोस्तों सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको सबसे पहले इसमें कुछ चीज़ें कस्टमाइज़ करनी होगी। कुछ क्या, लगभग आपको हर चीज़ें इसमें कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो इसमें जो ज़्यादा ऑप्शन है दोस्तों वो रेड का है, तो हम इसको भी चेंज कर लेते हैं। पहले इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ रेड के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और इसको और डार्क रेड कर देंगे, सॉरी इसको लाइट रेड कर देंगे थोड़ा सा, या फिर हम ये करके देखते हैं, येलो करके देखते हैं, रेड करके देखते हैं। तो दोस्तों ये येलो में थोड़ा सा अच्छा दिखाई दे रहा है तो हम इसको येलो ही रहने देते हैं। अब हम दोस्तों बैक आ जाते हैं, यहाँ से क्लिक करके, यहाँ से बैक।
अब दोस्तों हम ये चीज़ कस्टमाइज कर लेते हैं जो कि इसके अंदर है, तो हम उसे सेलेक्ट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जो एक कलर दिया गया है ब्लैक कलर, आप इस ब्लैक को क्लिक कीजिए और यहाँ पे चेंज कीजिए कि क्या लोगों के अंदर चेंज हो रहा है, आपको कौन सा अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों फिलहाल में जो ब्लैक कलर है वो इसमें अच्छा दिख रहा है, जो कि ब्लैक डिफ़ॉल्ट था, तो ब्लैक ही हम रहने देते हैं क्योंकि ब्लैक काफ़ी अच्छा दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों मरून कलर को चेंज करके देखते हैं कि क्या बदलता है। मरून कलर को चेंज करने पर देखिए दोस्तों इसमें कुछ इम्प्रूव हुआ, जो कि येलो में अच्छा दिख रहा है, इसमें भी अच्छा दिख रहा है, तो हम येलो ही रहने देते हैं, एक थीम के अनुसार ये मेंटेन होगा। अब हम दोस्तों अगला मरून कलर चेंज करते हैं, उसको हम रेड करके देखते हैं। तो दोस्तों ये लाइट रेड करने पर बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, तो हम इसको लाइट रेड ही रहने देते हैं या फिर कोई और कलर ले सकते हैं, आप जो चाहें, आपको जो अच्छा लग रहा हो, तो मैं रेड कर लेता हूँ। ये दोस्तों अब काफ़ी अच्छा तरीके से हो चुका है। तो हम इसको एक और चेंजेस करेंगे, इसमें इसको हम चेंज करके देख लेते हैं दोस्तों, इसको हम येलो कर लेते हैं, लेकिन दोस्तों ये मुझे ज़्यादा रेड में अच्छा दिखाई दे रहा है तो मैं इसको रेड ही कर लेता हूँ और इसके इस पार वाले को मैं चेंज कर लेता हूँ, तो उसको मैं चेंज कर लूँगा। मैं इसको ये कलर दे देता हूँ, ये अच्छा दिख रहा है। अब ये दोस्तों हो चुका है। अब आपको सबसे पहले आप जो आपका चैनल का नाम है या फिर जो भी आप नाम रखना चाहते हैं आप वो नाम रख लीजिए। तो मैं अपने चैनल का नाम ले लेता हूँ। अब दोस्तों हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं, उसके बाद हमारा लोगो तैयार हो जाएगा। तो मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ पहले। अब दोस्तों ये हमारा लोगो बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं और आप चाहें तो इसके अंदर और कुछ भी चेंज कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मुझे बहुत अच्छा दिख रहा है। मैं यहाँ सेव पे क्लिक करके इसको सेव कर लूँगा और मुझे जहाँ यूज करना है मैं यूज कर सकता हूँ। अब दोस्तों हम एक और तरीके का लोगो बनाना सीख लेते हैं जो कि ब्रांडेड लोगो ही होता है, जो काफ़ी प्रोफेशनल होता है, लेकिन उसमें दोस्तों आपको टेम्पलेट की आवश्यकता नहीं है, आप ब्लैंक पे क्लिक करेंगे। और दोस्तों ये काफ़ी सुंदर लोगो होता है, काफ़ी सिंपल और सुंदर लोगो होता है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपको सिंपली एलिमेंट पे क्लिक करना है और आपको जो भी जो भी आपको क्रिएट करना है आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए दोस्तों मेरा एक चैनल है जो कि फिटनेस रिलेटेड है, तो मैं यहाँ पे सिर्फ फिटनेस सर्च करूँगा, ये फिटनेस आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक एलिमेंट दिखाएगा जो कि आप यहाँ से उस लोगो को क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ सिंपली एलिमेंट ले लेता हूँ, जैसे ये डंबल। तो दोस्तों ये डंबल आ गया। सबसे पहले हम बैकग्राउंड का कलर चेंज कर लेते हैं, उसको हम कर देते हैं येलो। और ये दोस्तों देखिए डंबल। अब आप बोलेंगे दोस्तों कि ये काफ़ी सिंपल लोगो है, तो दोस्तों जो सिंपल लोगो होता है वही अट्रैक्टिव और सुंदर भी होता है।
तो ये था दोस्तों पहला तरीका जिससे कि आप अपने YouTube चैनल या फिर किसी भी कंपनी के लिए आप एक लोगो बना सकते थे। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं दूसरे प्रकार के लोगो के बारे में, जो कि है फेस लोगो। तो दोस्तों ये बनाना काफ़ी आसान है, पहले लोगो थोड़ा मुश्किल था लेकिन ये बनाना दोस्तों काफ़ी आसान होगा। इसके लिए आपको प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है फोटो रूम। उसके बाद आप ट्यूटोरियल देखिए।
तो दोस्तों आपको एक फेस लोगो बनाने के लिए या फिर आप कह सकते हो कि आपको एक पर्सनल लोगो बनाने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जो कि है फोटो रूम। आप इसको प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, काफ़ी आसान। आप इसको प्ले स्टोर से पहले डाउनलोड कर लेंगे। तो दोस्तों डाउनलोड करने के बाद ये कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। तो सबसे पहले दोस्तों देखिए जो पहला ऑप्शन है वही ऑप्शन है प्रोफाइल पिक का, जो पहला ऑप्शन दिया गया है। तो आपको सिंपली थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आ जाना है। अगर आप जो भी चाहें यहाँ पे ले सकते हैं, आपको जो भी टेम्पलेट अच्छा लगता है, पर मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों जब ये ओपन हो जाएगा तो सबसे पहले आपको इस फोटो को रिप्लेस करना है, जैसे कि आप लोगो बनाना चाहते हैं, आप जिसका भी बनाना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना फ़ोटो चूज कर लेता हूँ। तो मेरा ये वाला फ़ोटो रहेगा यहाँ पे। तो ये दोस्तों जो इसका बैकग्राउंड है वो क्लीन करेगा, जो इसके पीछे जो बैकग्राउंड है उसको क्लीन कर देगा और एक अच्छा सा लोगो क्रिएट करके आपको देगा। तो यहाँ पे आप सारी चीज़ें सेट कर लीजिए कि आपको चाहिए क्या। तो मैं यहाँ से इसे एडजस्ट कर देता हूँ। अब ये दोस्तों काफ़ी आसानी तरीके से क्रिएट हो चुका है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें कुछ और ज़्यादा कस्टमाइज कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ पर्सन पे बैकग्राउंड पे क्लिक करके आप रिप्लेस कर सकते हैं, बैकग्राउंड को इरेज कर सकते हैं। पर दोस्तों हमें इसको और कस्टमाइज नहीं करना है, हमें इसे ऐसे ही रहने देते हैं। तो सिंपली यहाँ आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और सेव टू गैलरी कर देना है। ये आपका लोगो तैयार हो चुका है।
तो दोस्तों देखा आपने कि आप कितने आसानी तरीके से एक लोगो क्रिएट कर सकते हैं अपने YouTube चैनल या फिर अपने social media प्लेटफॉर्म या फिर किसी भी कंपनी के लिए। तो दोस्तों ये काफ़ी आसान होता है कोई भी लोगो क्रिएट करना, लेकिन दोस्तों जो मैंने वीडियो में आपको प्रोसेस बताया आप इसको चेंज करके देख सकते हैं कि आपको क्या अच्छा लगता है। जब आप इसको चेंज करेंगे तो आपको और बेहतर रिजल्ट्स मिलेंगे जो काफ़ी अट्रैक्टिव लोगो बना के आपको देंगे। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि फ्यूचर में आपको ऐसी वीडियो मिलती रहे। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।